विजेता कभी हार नहीं मानते, विजेता कभी हार नहीं मानते और हार मानने वाले कभी विजेता नहीं बनते। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के मेरे दोनों वीडियोस को आप सभी ने जरूर से देखा होगा। आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग क्या कुछ करने वाले हैं इसकी चर्चा सबसे पहले करते हैं। तो इसके पहले के प्रत्येक वीडियोस में हम आपको एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सिखा रहे थे जिससे आपके CGSI mains में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। आज के इस वीडियो सेशन में हम आपको दो ऐसे इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट सिखाएंगे और उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को प्रैक्टिस करवाएंगे। इस तरीके से आपको सिखाएंगे, समझाएंगे कि आज के बाद आपसे इसमें कभी गलतियां संभव हो ही नहीं सकती। आज के बाद आप इसमें कभी भी गलतियां नहीं करेंगे, ठीक है। तो आइए फटाफट आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने के पहले कुछ इन्फॉर्मेशन जो हम आपको देना चाहते हैं इसको देते चलें। तो सबसे पहला इन्फॉर्मेशन ये है कि आपका CGSI mains का बैच आ रहा है और साथ ही साथ ADEO का बैच भी आ रहा है। कब से आ रहा है भाई? थर्टीन ऑफ मार्च 2023 से आपको मिलेगा आपके चार सेंटर्स पे, COCO के चार सेंटर्स में मिलेगा। कहाँ? बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में। और इसका सुबह का जो टाइमिंग होगा, मॉर्निंग का जो टाइमिंग होगा वो होगा सात से साढ़े नौ का। शाम का जो टाइमिंग होगा वो होगा छः से साढ़े आठ का, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से ये सेशन हम लोगों का, ये जो इन्फॉर्मेशन था, ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ओवर होता है। अब इसके आगे हम आपको कुछ और चीज़ें जो सीखनी है इसके तरफ लेकर चलते हैं। अब देखिए हम लोगों को यहाँ पे सीखना क्या, आपको सामने एक रूल दिखाई दे रहा है। क्या रूल लिखा हुआ है भाई? Noun plus preposition plus noun, noun plus preposition plus noun, ये एक रूल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब इसे दो तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब ये दो तरीके से कैसे कैसे पूछे जाते हैं, इन दोनों की चर्चा हम वन बाय वन करेंगे आपके साथ। तो आइए सबसे पहले इसको हम लोग सीखना शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला कॉन्सेप्ट, यहाँ पे रूल क्या लिखा हुआ है भाई? प्रीपोजिशन हो, प्रीपोजिशन के पहले भी नाउन आता है, प्रीपोजिशन के बाद में भी नाउन आता है। और एरर कहाँ पे पूछा जाता है? तो इस वर्ब वाले सेक्शन में पूछा जाता है। ज़्यादातर एरर जो पूछा जाता है वो यहाँ पे पूछा जाता है, या सेंटेंस इंप्रूवमेंट या फिलर में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ज़्यादातर क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। कभी कभी गलतियाँ इस नाउन वाले पार्ट में भी पूछी जाती है। तो आइए यहीं से सीखना हम लोग शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं पहले रूल से। देखिए कोई भी प्रीपोजिशन हो, कोई भी क्या हो, प्रीपोजिशन लिखा हुआ हो, कोई भी प्रीपोजिशन लिखा हुआ हो, इस प्रीपोजिशन के पहले यदि यहाँ पे कोई नाउन लिखा हुआ हो, ठीक है, ये मान लीजिए नाउन वन है, ठीक है, एन वन है, जो नाउन इस प्रीपोजिशन के पहले लिखा हुआ है वही नाउन इस प्रीपोजिशन के बाद में लिखा हुआ हो, वही नाउन इस प्रीपोजिशन के बाद में लिखा हुआ हो, तो ऐसी स्थिति में इन दोनों ही नाउन को हमेशा और हमेशा रहना होगा सिंगुलर। कैसा रहना होगा? ये दोनों ही नाउन हमेशा और हमेशा लिखे जाएंगे सिंगुलर। इनको कभी भी हम प्लूरल नहीं बना सकते, इनको कभी भी हम प्लूरल नहीं बना सकते। और तब इसके बाद यहाँ जो वर्ब आता है ये वर्ब लिखा जाएगा कैसा? सिंगुलर। यानी कि इस बात को ठीक से समझिए, किसी भी प्रीपोजिशन के पहले किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और प्रीपोजिशन के बाद में आने वाले नाउन यदि सेम हो, जो नाउन यहाँ पे लिखा हो वही नाउन यहाँ पे लिखा हो, प्रीपोजिशन के पहले और प्रीपोजिशन के बाद आने वाले नाउन यदि सेम हो, ठीक है, तो दोनों ही नाउन रहेंगे हमेशा और हमेशा सिंगुलर और इनके साथ वर्ब भी रहेगा हमेशा और हमेशा सिंगुलर। अर्थात इसको इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और प्रीपोजिशन के बाद आने वाले नाउन यदि सेम हो तो इस कंडीशन में नाउन और वर्ब सब कुछ सिंगुलर रहेगा। कैसा रहेगा? एवरीथिंग will be singular, कुछ भी प्लूरल नहीं होगा, ठीक है। लेकिन लेकिन फिर क्या होगा भाई, यदि किसी भी प्रीपोजिशन, यदि किसी भी प्रीपोजिशन, ये रूल नंबर टू है इसका, यदि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले आने वाला नाउन, ये रूल नंबर टू है, पहले आने वाले नाउन को मान लीजिए ये एन वन है और प्रीपोजिशन के बाद आने वाले नाउन को आप एन टू मान लीजिए, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हैं कि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में आने वाले नाउन यदि दोनों नाउन अलग अलग हों, यदि दोनों नाउन अलग अलग हों तो इन दोनों में से कोई भी सिंगुलर हो सकता है, कोई भी प्लूरल हो सकता है, दोनों का दोनों सिंगुलर हो सकता है, दोनों का दोनों प्लूरल हो सकता है, राइट। बात समझ में आ गई। और ऐसी अवस्था में ये जो वर्ब होगा इसका क्या होगा कालिया, तो इस वर्ब का क्या होगा ये कैसे समझेंगे? देखिए एक कॉन्सेप्ट है, क्या कॉन्सेप्ट है भाई, ये भी हम आपको समझाते चले। ये जो प्रीपोजिशन होता है, प्रीपोजिशन के बाद यहाँ जो वर्ब आता है ये वर्ब हमेशा एग्री करता है प्रीपोजिशन के पहले आने वाले नाउन के अनुसार, ठीक है। प्रीपोजिशन के पहले आने वाले नाउन के अकॉर्डिंग ये वर्ब हमेशा और हमेशा एग्री करता है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिएगा, अब इन दोनों रूल को देखिए, दोनों रूल को आप कैसे याद रखेंगे। ये दोनों देखिए प्रीपोजिशन आपको दिखाई दे रहा है, प्रीपोजिशन के पहले ये नाउन है, ठीक है। तो ये पहला नाउन कैसा था, यदि दोनों सेम है तो पहला नाउन कैसा रहेगा, सिंगुलर, ठीक है। हालांकि इसमें दोनों ही नाउन सिंगुलर होता है, तो पहले वाले नाउन को कैसा रखना है, सिंगुलर रखना है। तो पहला वाला नाउन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है सिंगुलर, इसलिए इस कंडीशन में हम लोग वर्ब को भी रखते हैं सिंगुलर, ठीक है। बात समझ में आई। दूसरे वाले कंडीशन में ये जो नाउन है, अब इसके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई प्रतिबद्धता नहीं है कि ये हमेशा सिंगुलर रखना है या प्लूरल रखना है। ये सिंगुलर भी हो सकता है, ये प्लूरल भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेगा, अर्थात पहला वाला नाउन इस कंडीशन में ये जो पहला वाला नाउन है ये यदि सिंगुलर होगा कैसा होगा, ये यदि सिंगुलर होगा तो हमारा वर्ब भी कैसा रहेगा, वर्ब भी रहेगा हमारा सिंगुलर। ठीक से समझना दोस्तों इस बात को। और पहला वाला नाउन यदि प्लूरल होगा कैसा होगा, ये यदि प्लूरल होगा तो हमारा वर्ब भी रहेगा प्लूरल। बात को ठीक से समझिएगा, ठीक है। तो पहला वाला नाउन यदि सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर, पहला वाला नाउन यदि प्लूरल तो वर्ब रहेगा हमारा प्लूरल, राइट। बात समझ में आ गई। अब इस दूसरे वाले नाउन से हमें कोई मोहब्बत नहीं होता है, इस दूसरे वाले नाउन से हमें कोई मोहब्बत नहीं है, दूसरा वाला नाउन यहाँ पे सिंगुलर हो सकता है, प्लूरल हो सकता है। एक बार फिर से हम आपको समझाते चलें। सेकंड वाले केस में यदि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे नाउन आए, प्रीपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे नाउन आए और दोनों नाउन अलग अलग हो, तो दोनों में से कोई भी नाउन सिंगुलर हो सकता है, कोई भी नाउन प्लूरल हो सकता है, दोनों का दोनों सिंगुलर हो सकता है, दोनों का दोनों प्लूरल हो सकता है। हमें अब यहाँ पे नाउन में कोई एरर नहीं पूछा जा सकता। नाउन में जो एरर पूछा जा सकता है वो सिर्फ रूल नंबर वन में इस वाले कंडीशन में ही संभव है। इस वाले कंडीशन में नाउन में एरर संभव नहीं, इस वाले कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ वर्ब में एरर संभव है। ठीक, बात समझ में आ गई। अब चलते हैं कुछ एग्जाम्पल की तरफ। तो अब आइए यहाँ पे हम लोग कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से इनको सीखने समझने का प्रयास करते हैं। देखिए हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है। अब यहाँ पे देखिए ये आफ्टर, आफ्टर क्या है आप बचपन से जानते आ रहे हैं। आफ्टर क्या होता है भाई, तो एक प्रीपोजिशन होता है। आफ्टर का मतलब क्या होता है, तो के बाद में होता है। इसको आप बचपन से जानते आ रहे हैं। अब यहाँ पे जरा ध्यान से देखिए, वोमेन है, यहाँ भी वोमेन है। अब ये वोमेन क्या होता है भाई, नाउन होता है। अब ये देखिए वोमेन सिंगुलर है या प्लूरल है, सबसे पहले ये दोनों कैसा है, दोनों सेम है या अलग अलग है, तो आप कहेंगे सर दोनों सेम है। अब दोनों यदि सेम है तो हमने आपको क्या बताया था, तो हमने आपको बताया था कि यदि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में आने वाला नाउन, दोनों नाउन यदि सेम होगा, कैसा होगा, दोनों नाउन यदि सेम होगा तो दोनों ही नाउन को रहना होगा हमेशा और हमेशा सिंगुलर। कैसा रहना होगा, हमेशा रहेगा सिंगुलर। तो यहाँ पे दोनों ही वोमेन को काट के हमें बनाना होगा वोमैन। क्या बनाना होगा, हमें यहाँ पे लिखना होगा वोमेन आफ्टर वोमैन। क्या लिखना होगा, वोमेन आफ्टर वोमेन। ठीक है, woman after woman claimed to speak. अब देखिए ये क्लेम्ड, क्लेम्ड क्या है भाई, ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। तो हमने आपको इसके पहले वाले वीडियो में भी बताया था, सेकंड वीडियो में भी बताया था, वर्ब यदि प्रेजेंट में हो, अर्थात तो वर्ब यदि अपने फर्स्ट फॉर्म में हो तो वो प्लूरल, वर्ब यदि अपने फिफ्थ फॉर्म में हो तो वो सिंगुलर, और वर्ब यदि अपने फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म इन दोनों में से किसी भी फॉर्म में नहीं हो तो वहां पे वर्ब में एरर संभव नहीं है। ठीक है, अब आ जाइए, तो ये क्लेम्ड, तो अब हम यहाँ पे वर्ब में एरर नहीं निकाल सकते। बात समझ में आ गई। तो इस क्वेश्चन में कहाँ पर एरर था, तो फर्स्ट पार्ट में एरर था यहाँ पे। क्यों था, क्योंकि जो नाउन प्रीपोजिशन के पहले था वही नाउन प्रीपोजिशन के बाद था, अर्थात प्रीपोजिशन के पहले और प्रीपोजिशन के बाद आने वाले ये दोनों नाउन कैसे हैं, यहाँ पे सेम है, तो दोनों नाउन सेम होगा तो दोनों ही नाउन को रहना होगा सिंगुलर, वह भी लेगा सिंगुलर। लेकिन वर्ब यहाँ पे पास्ट में है, ये जो क्लेम्ड है ये कैसा है, ये पास्ट में है, ये पास्ट में चला गया, तो अब इससे हमें कोई मतलब नहीं होता है। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर ए करेंगे। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन क्या है, देखिएगा यहाँ पे फिर से लिखा हुआ है आफ्टर, आफ्टर यानी बाद में। अब ये सिटी क्या होता है भाई, नाउन है, तो जो नाउन प्रीपोजिशन के पहले वही नाउन प्रीपोजिशन के बाद में है, तो प्रीपोजिशन के पहले और बाद में आने वाले दोनों नाउन यहाँ पे कैसे हैं, सेम है। तो दोनों नाउन यदि सेम हो कैसे हो? दोनों नाउन यदि सेम हो तो दोनों को कैसा रहना होगा? दोनों को हमेशा और हमेशा रखा जाएगा सिंगुलर। तो क्या करेंगे, दोनों ही सिटीज़ को काट के बना देंगे सिटी। क्या बना देंगे? सिटी बना देंगे। तो यहाँ हो जाएगा सिटी आफ्टर सिटी। अब दोनों ही नाउन सेम हो तो दोनों ही नाउन को रखते हैं सिंगुलर, और वर्ब को भी कैसा रखते हैं? रखते हैं सिंगुलर। तो यहाँ पे ये जो वर्ब है ये कैसा है? वर है, जो प्लूरल है। तो इसका सिंगुलर क्या होता है? सिंगुलर होता है वॉज। क्या होता है? इसका सिंगुलर होता है वॉज, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे इस क्वेश्चन में यहाँ पे हमने दोनों सेक्शन में एरर डाला हुआ है, ठीक है। आपके एग्जाम में जब इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो किसी एक ही पार्ट में एरर रहेगा, या तो इस नाउन वाले पार्ट में एरर पूछेगा या तो इस वर्ब वाले पार्ट में एरर पूछेगा, ठीक है। डाउट क्लियर है, बढ़ते हैं आगे। तो फिलहाल इस तरीके के क्वेश्चन में हम लोग कुछ भी आंसर नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे इंटेंशनली हमने जानबूझकर ये क्वेश्चन दिया है, ठीक है। और फिर भी कल्पना कर लीजिए, मान लीजिए कि यदि इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ दिया गया तो आप क्या करेंगे? तो यदि इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ दिया जाए तो आप दोनों में से किसी को क्लिक करके चले आना और ये क्वेश्चन क्या होगा, विलोपित कर दिया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा, डिलीट कर दिया जाएगा और इसका फ्री में मार्क्स आपको मिलेगा, सभी बच्चों को मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए ये फिर से क्या लिखा है, आफ्टर लिखा है, और आफ्टर के पहले देखिए क्या लिखा है, स्पीकर्स लिखा है। स्पीकर क्या होते हैं भाई? वक्ता, बोलने वाले। और इसके बाद में देखिए प्रीपोजिशन के बाद क्या लिखा है, फिर से यहाँ पे लिखा है स्पीकर्स, ठीक है। इन दोनों जगहों पे देखिए क्या है, आने वाला नाउन सेम है। तो यदि किसी भी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में आने वाला नाउन, दोनों नाउन यदि सेम हो तो दोनों ही नाउन को कैसा रखते हैं हम लोग, दोनों ही नाउन को रखते हैं हमेशा और हमेशा सिंगुलर। तो यहाँ पे स्पीकर्स का क्या करेंगे, दोनों में से एस हटा देंगे। अब करेक्ट आंसर हमारा क्या बना, स्पीकर आफ्टर स्पीकर। अब इसके आगे देखिए वर्ब क्या है, ये है केम। केम क्या है भाई, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बन जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, कुछ और क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए या तो एरर में इसे क्वेश्चन पूछा जाएगा या इस तरीके से फिल इन द ब्लैंक्स में। अब आप यहाँ पे आ जाइए, ये देखिए ये विथ क्या है, तो विथ का मतलब होता है के साथ, जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। विथ क्या है भाई, तो प्रीपोजिशन है। विथ का मतलब क्या होता है, के साथ होता है, ठीक है। अब देखिए ये विथ क्या है, प्रीपोजिशन है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हम लिख देते हैं आपको समझाने के लिए। ये क्या है, ये प्रीपोजिशन है, ठीक है। चलो पूरा लिख देते हैं। ये क्या है, विथ क्या है भाई, तो विथ है प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के पहले ये देखिए शिप क्या है भाई, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, शिप का मतलब क्या होता है, जहाज होता है, ठीक है। और ये देखिए क्रू, क्रू क्या होता है भाई, जहाज को चलाने वाले, उसके जो चालक दल के सदस्य हैं, उसके जो चालक दल के सदस्य हैं, उस चालक दल के सदस्यों के ग्रुप को बोलते हैं क्रू। क्या बोलते हैं, क्रू बोलते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये भी नाउन है और ये भी नाउन है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये शिप क्या हो गया, इसको मान लीजिए कि हम N1 कर दिए। अब इस क्रू को क्या बोलेंगे, इसको N2 बोलेंगे। क्यों? क्योंकि ये प्रीपोजिशन है, तो प्रीपोजिशन के पहले और प्रीपोजिशन के बाद में दोनों जगहों पे नाउन आता है, दोनों जगहों पे नाउन आपको दिखाई दे रहा है। किंतु ये दोनों ही नाउन कैसे हैं, किंतु ये दोनों ही नाउन बिल्कुल अलग अलग हैं। कैसे हैं, ये दोनों ही नाउन बिल्कुल अलग अलग हैं।
अब यदि दोनों ही नाउन बिल्कुल अलग अलग हैं तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग एग्री करेगा, प्रीपोजिशन के पहले आने वाले नाउन के अकॉर्डिंग, अर्थात हमारा जो वर्ब होगा वो क्रू से प्रभावित नहीं होगा, वो शिप के अकॉर्डिंग होगा। तो ये जो शिप है कैसा है, सिंगुलर है, तो वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर लेगा। तो अब आ जाइए चेक कीजिए, ये सिंगुलर है, ये प्लूरल कैंसिल, ये प्लूरल कैंसिल, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए अगला ऑप्शन है आपका नन ऑफ this, तो एक ही आंसर बचा आपके पास है, तो इसको उठाइए आंसर कर दीजिए, ठीक है। अब इस तरीके के अप्रोच से ज़रा ध्यान दीजिएगा, आप में से यदि कोई ऐसा बच्चा हो जिसको इस सेंटेंस का मीनिंग भी नहीं समझ में आ रहा हो, ठीक है, ऐसा बच्चा भी इस कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद इस क्वेश्चन को बना सकता है। आइए इसके हिंदी मीनिंग को सीखते हैं। The ship with its crew, ship जो है अपने चालक दल के सदस्यों के साथ, gone to bottom of the sea, मतलब जो जहाज था उसका एक्सीडेंट हो गया, टूट गया, दुर्घटनाग्रस्त हो गया, ठीक है। और दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद अपने चालक दल के सदस्यों के साथ वो जो जहाज था वो कहाँ चला गया, समंदर के बॉटम में चला गया, उसके मतलब गहराई वाले पार्ट में, ज़मीन पे वो चला गया। बात समझ में आ गई, यानी कि उसके पेंदी में चला गया, गहराई में, उसका जो नीचे वाला सपोर्ट था वहाँ पे चला गया, ठीक है। बात समझ में आ गई बच्चों। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन ये रहा फिर से आपके सामने। इस प्रकार के क्वेश्चन कहाँ आपको देखने को मिलते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में। अब सेंटेंस इंप्रूवमेंट को समझे कैसे, अब जरा ध्यान से देखिएगा इसमें करना क्या है। या तो ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट में पूछेगा, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में पूछेगा तो जिस पार्ट में एरर, जिस पार्ट में इंप्रूवमेंट चाहिए उसको बोल्ड करके देगा, अंडरलाइन करके देगा, ठीक है। या नहीं तो फिर ये कॉमन एरर में पूछा जाता है इस तरीके का पार्ट, ठीक है। इस तरीके का पैटर्न आपको कॉमन एरर में भी देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है कि ये आ, आपको यहाँ पे एक सेंटेंस दिया रहेगा और इस सेंटेंस में क्या किया जाता है तो इस सेंटेंस के कुछ पार्ट में ब्रेक कर दिए जाते हैं और जो पार्ट में ब्रेक किया जाता है ना, उस ब्रेक किए हुए पार्ट को अलग अलग ऑब्लिक से डिवाइड करके ए बी सी डी लिखा हुआ आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, बल्कि उस पार्ट को जहाँ पे इसको क्वेश्चन सेटर को आपसे पूछना है कि किस किस पार्ट में एरर संभव है, वो सारे आपको यहाँ पे ऑप्शन के रूप में लिख के दे दिए जाते हैं, ठीक है। आइए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। The promoters of Med hospital, यहाँ पे देखिए ये ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है। ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है। प्रोमोटर क्या है, नाउन है। प्रोमोटर क्या है भाई, नाउन है, ठीक है। अब ये देखिए ये मेड हॉस्पिटल, ये भी क्या है, ये भी नाउन है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये बीच में आ गया प्रीपोजिशन, क्या आ गया, ये बीच में आ गया प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन के पहले जो नाउन आया इसको मान लीजिए एन वन है। प्रीपोजिशन के बाद जो नाउन आया है देखिए वो दोनों सेम है क्या, नहीं, अलग है। तो अलग है तो इसको मान लीजिए ये एन टू है, ठीक है। अर्थात प्रीपोजिशन के पहले आने वाले नाउन और बाद में आने वाले नाउन दोनों नाउन कैसे हैं, दोनों नाउन अलग अलग हैं। तो ऐसी अवस्था में हम लोग क्या करेंगे, आइए सीखते हैं।
अब यहाँ पे देखिए ऐसी अवस्था में नाउन में तो एरर संभव नहीं है, यही हमने आपको बताया था। क्या बताए थे? यदि किसी प्रीपोजिशन के पहले आने वाला नाउन और बाद में आने वाला नाउन, किसी प्रीपोजिशन के पहले और बाद में आने वाले दोनों ही नाउन बिल्कुल अलग अलग हो, दोनों सेम नहीं हो, तो ऐसी अवस्था में नाउन में एरर संभव नहीं है, क्योंकि दोनों में से कोई भी नाउन सिंगुलर हो सकता है, कोई भी नाउन प्लूरल हो सकता है, दोनों सिंगुलर हो सकता है, दोनों प्लूरल हो सकता है। ठीक है, अब गलती कहाँ पे संभव है? तो गलती सिर्फ और सिर्फ वर्ब वाले पार्ट में संभव है। आइए चेक करते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। अब ये जो प्रोमोटर है ये कैसा है? ये प्रीपोजिशन के पहले लिखा हुआ है, तो वर्ब इसी के अकॉर्डिंग रहेगा। प्रोमोटर कैसा लिखा है? प्रोमोटर में एस लगा हुआ है, अर्थात प्रोमोटर है आपका प्लूरल, तो वर्ब कैसा चाहिए? प्लूरल। आइए चेक करते हैं वर्ब को। अब ये देखिए वर्ब कैसा लिखा हुआ है? सिंगुलर, तो इसके स्थान पे ये एरर आ गया। यहाँ पे क्या करेक्ट करके लिखना हो तो क्या आंसर आएगा? यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा हैव। क्या आ जाएगा? आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा हैव। ठीक है दोस्तों, अब चलते ऑप्शन में। आइए ऑप्शन को देखें, हैव वाला पार्ट कहाँ पे लिखा हुआ है? हैज वाला पार्ट आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए ये हैज अग्रीड था, अब ये देखिए हैज अग्रीड यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इस वाले पार्ट में एरर था, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बनेगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलते आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? अगला क्वेश्चन फिर से ये रहा आपके सामने, the picture of the kings. अब देखिए फिर से ये ऑफ क्या है? प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन के पहले ये पिक्चर क्या है? तो ये नाउन है। ठीक है, और इस प्रीपोजिशन ऑफ के बाद ये देखिए किंग लिखा हुआ है, किंग भी क्या है? नाउन है। और दोनों ही नाउन कैसे हैं? अलग अलग है, डिफरेंट है, बिल्कुल अलग अलग है। तो पहले वाले नाउन को बोल देंगे एन वन और इसके बाद वाले नाउन को बोल देंगे एन टू। तो प्रीपोजिशन के पहले और बाद में आने वाले नाउन कैसे हैं? दोनों ही नाउन अलग अलग हैं। तो वो अब ऐसी स्थिति में नाउन में तो एरर संभव नहीं है। एरर कहाँ पे संभव है? सिर्फ और सिर्फ वर्ब वाले पार्ट में संभव है। तो चलते हैं वर्ब वाले पार्ट में। अब ये जो वर्ब है किसके अकॉर्डिंग रहेगा? प्रीपोजिशन के पहले वाले के अकॉर्डिंग। तो प्रीपोजिशन के पहले क्या लिखा है? पिक्चर। पिक्चर कैसा है भाई? सिंगुलर। तो वर्ब कैसा लेगा? सिंगुलर लेगा, राइट। तो ये वर्ब कैसा है? सिंगुलर। तो इस पार्ट में कहीं कोई एरर तो है ही नहीं। ठीक है, इस क्वेश्चन में कहीं कोई एरर नहीं है। ठीक है, तो इज एग्जैक्टली इज एग्जैक्टली ठीक है, इस क्वेश्चन में कहीं कोई एरर नहीं है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा आपका नो एरर। क्या बनेगा? आपका आंसर बनेगा नो एरर। तो इस ऑप्शन को हम यहाँ से हटा देते हैं। ठीक है, और इसके जगह हम आपको आंसर देते हैं नो एरर। ये आपका करेक्ट आंसर बनेगा नो एरर। ठीक है, तो ये हो गया आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, चलते अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा। अब अगले क्वेश्चन को बनाने के पहले कुछ रूल एंड कॉन्सेप्ट को सीखना है, और उस रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को सीखने के पहले कुछ और इन्फॉर्मेशन है आप सभी बच्चों के लिए। क्या इन्फॉर्मेशन है भाई? देखिए फिफ्टींथ ऑफ मार्च से 15 मार्च 2023 से चार सेंटर्स पे, कौन कौन से सेंटर? आपके चारों सेंटर COCO के Competition Community के चारों सेंटर्स बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, इन चारों सेंटर्स पे एसएससी का बैच शुरू हो रहा है 15 मार्च से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं एक और अगला इंफॉर्मेशन। और फोर्टीन्थ ऑफ मार्च अर्थात 14 मार्च 2023 को Competition Community के इन चारों सेंटर्स पे, इन चारों सेंटर्स पे एक मेगा टेस्ट सीरीज का आयोजन किया जा रहा है जो बिल्कुल निःशुल्क है। इसमें आप सभी बच्चों को जरूर से पार्टिसिपेट करना चाहिए। ढेरों इनाम इसमें रखे गए हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं सामने टैबलेट है, फिर बैग्स एंड बुक्स हैं और फिर इधर देखिए बैग्स, ऐसे बहुत सारे पुरस्कार हैं जो आप सभी बच्चों का इंतजार कर रहे हैं। तो इसमें ज़रूर से पार्टिसिपेट करना है। पार्टिसिपेट करने का तरीका क्या होगा, आपको Competition Community के वेबसाइट पर चले जाना है। आप अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, डेस्कटॉप से, कहीं से भी उसको लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। और जैसे ही जाएंगे आप Competition Community के वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पे आपको इसका ऑप्शन दिखाई देगा। 14 मार्च को होने वाले मेगा टेस्ट सीरीज़ का आपको वहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा। आप उस ऑप्शन पे क्लिक करें और फ्री ऑफ कॉस्ट खुद को वहाँ पे रजिस्टर करें और टेस्ट में शामिल ज़रूर हों, प्रतिस्पर्धा में शामिल ज़रूर हों, पार्टिसिपेट ज़रूर से करें ताकि आपका जो अवार्ड है, आपका जो प्राइस है, जो आपका इंतज़ार कर रहा है, आपको मिल सके। इसके दो फायदे। पहला फ़ायदा, आपकी जो तैयारी है उसका मूल्यांकन हो जाता है कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। फ्री में कुछ क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं और यदि आप इन रैंक को सिलेक्ट करते हैं, यानी कि आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है, तो आपको साथ ही साथ अवार्ड भी मिल जाता है। और आपका नुकसान क्या हुआ, कुछ भी नुकसान नहीं है, केवल फ़ायदा ही फ़ायदा है, क्योंकि सारा का सारा प्रोसेस बिल्कुल निःशुल्क है। इसमें किसी भी प्रकार का कहीं भी कोई भी चार्ज शामिल नहीं है। आगे बढ़ते चलते अपने अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। देखिए हमारा अगला कॉन्सेप्ट क्या है। अब ये एक ऐसा बेहद इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछे जाएं ये संभव ही नहीं है। नहीं पूछे जाएं, इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन नहीं आए आपके एसआई मेंस में, ये संभव ही नहीं है। मतलब इससे 200% गारंटेड है, क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। अब क्या है भाई, जरा ध्यान से देखिएगा। कहीं भी आपको ये जो रूल है, ये रूल क्या कहता है, ये रूल कहता है कि कहीं भी आपको, कहीं भी आपको एनी या वन दिखाई दे, क्या दिखाई दे, तो आपको कहीं भी एनी या वन दिखाई दे, तो इसमें आपको क्या करना है, इसको ठीक से समझिएगा। इससे कई रूल हैं। अब क्या है भाई, इसका कॉन्सेप्ट पहला सीखिएगा। कहीं भी आपको एनी या वन दिखाई दे, क्या दिखाई दे, एनी या वन दिखाई दे, ये सेंटेंस के बिगिनिंग में आपको दिखाई दे सकता है, सेंटेंस के बिगिनिंग में भी आपको दिखाई पड़ सकता है, सेंटेंस के मिडिल में भी आपको दिखाई पड़ सकता है। क्या है कॉन्सेप्ट, सीखिएगा बच्चों ठीक से। कहीं भी आपको एनी या वन दिखाई दे, ठीक है, इसके तुरंत बाद यदि आपको ऑफ दिखाई दे, कहीं भी एनी या वन हो उसके तुरंत बाद आपको ऑफ दिखाई दे, तो इस ऑफ के बाद यहाँ जो भी नाउन या प्रोनाउन दिखाई देगा, जो भी नाउन या प्रोनाउन दिखाई देगा, ये नाउन या प्रोनाउन हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा प्लूरल। कैसा लिखा जाएगा, हमेशा लिखा जाएगा प्लूरल। किंतु इस नाउन या प्रोनाउन के बाद यहाँ जो वर्ब यूज करते हैं, ये वर्ब हमेशा और हमेशा लिखा जाता है सिंगुलर। इस बात को ठीक से समझिएगा दोस्तों, फिर से हम आपको समझाते चले। इसमें इसका मीनिंग क्या होता है, किस प्रकार के सेंस को ये एक्सप्रेस करता है, किस प्रकार के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए इस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं, आइए ये भी हम आपको सिखाते चले, बताते चले। जैसे हम लोग कहते हैं कि सचिन तेंदुलकर दुनिया का सबसे अच्छा खिलाड़ी है, ठीक है, सचिन तेंदुलकर थोड़े पुराने हो गए। अभी रिसेंट में ले लीजिए भाई विराट कोहली, तो विराट कोहली दुनिया के टॉप ट्वेंटी बैट्समैन, ठीक है, ठीक से समझिएगा, दुनिया के top twenty batsman M E N batsman बल्लेबाजों में से एक हैं। तो अब जरा ध्यान दीजिए, एक ही बल्लेबाज सबसे अच्छा नहीं है दुनिया में, ऐसे टॉप में जितने भी लोग हैं, टॉप ट्वेंटी में, टॉप टेन में, ठीक है, जितने भी बल्लेबाज हैं उसमें से एक ही कोहली साहब भी हैं। ऐसी ही बात को बताने के लिए इस स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग करते हैं। और ऐसे स्ट्रक्चर में ध्यान रखिएगा, कहीं भी आपको एनी या वन दिखाई दे, क्या दिखाई दे, कहीं भी आपको एनी या वन दिखाई दे, एनी या वन के तुरंत बाद आपको प्रीपोजिशन ऑफ दिखाई दे, तो इस ऑफ के तुरंत बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन तो लिखा जाएगा प्लूरल, किंतु ये वर्ब हमेशा रहेगा सिंगुलर, ठीक है। ये वर्ब कैसा रहेगा, ये वर्ब हमेशा रहेगा सिंगुलर, राइट। चलते हैं अब इस कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद आगे इस पे आधारित कुछ प्रश्न को बनाने का हम लोग प्रयास करते हैं, और फिर बीच में यदि कोई नया कॉन्सेप्ट आता है तो हम लोग उसको भी सीखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। धीरे धीरे करके, अचानक से सारी चीज़ें एक बार नहीं सीखी जा सकती, तो वन बाई वन। सबसे पहले यहाँ देखिए, ये, ये जो सेंटेंस है इसके स्टार्टिंग में ही वन लगा हुआ है, तो यहाँ पे देखिए आपको वन दिखाई दिया, ठीक है। अगले क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे आपको वन दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में यहाँ पे वन दिखाई दे रहा है, यहाँ तो फिर से स्टार्टिंग में, ठीक है। तो बात करते हैं ऊपर से। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, एनी या वन, इन दोनों में से कोई भी आपको कहीं भी दिखाई दे तो आप चेक कीजिए इसके तुरंत बाद ऑफ लगा है क्या, हाँ यहाँ पे लगा है। यदि तुरंत बाद ऑफ नहीं लगा है तो सब कुछ रहेगा सिंगुलर। एनी या वन के तुरंत बाद यदि ऑफ नहीं है तो सब कुछ कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा। लेकिन उससे क्वेश्चन आते नहीं, क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, ठीक है। तो एनी या वन हो उसके तुरंत बाद आपको कहीं भी ऑफ दिखाई दे तो इस ऑफ के बाद आप ढूंढिए नाउन। तो ये सन क्या है भाई, नाउन है, ठीक है। अब ये सन, सन का मतलब क्या होता है, एस ओ एन सन का मतलब बेटा, एस यू एन सन का मतलब क्या होता है, सूरज, ठीक है। बात को ठीक से समझिएगा। तो ये क्या है, ये सन क्या है, ये सन होता है नाउन। तो एनी या वन के तुरंत बाद यदि कहीं भी ऑफ दिखाई दे तो उस ऑफ के बाद आने वाला जो भी नाउन या प्रोनाउन होता है उसको हम लोग कैसा रखते हैं, प्लूरल। तो सन होगा क्या, नहीं होगा। सन में क्या लगाना होगा, एस लगाना होगा। और इस नाउन या प्रोनाउन के बाद जो भी वर्ब आता है उस वर्ब को कैसा रखते हैं, सिंगुलर। तो यहाँ पे देखिए वर्ब कैसा है, सिंगुलर, तो वर्ब वाला पार्ट तो करेक्ट है। गलती किस सेक्शन में है, तो सेक्शन बी में है, अर्थात हमारा आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, देखिए क्या सेंटेंस का मीनिंग है, इससे भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका आंसर हर बार बनेगा। आइए थोड़ा हिंदी मीनिंग भी समझ लें। One of his sons is teacher, ठीक है, मतलब कोई व्यक्ति है उसके एक बेटे नहीं बल्कि एक से ज़्यादा बेटे हैं, मान लीजिए तीन हो, चार हो, पाँच हो, वगैरह वगैरह। तो ढेर सारे उनके जो बेटे हैं उन बेटों में से एक बेटा उनका क्या है, टीचर है। बात समझ में आ गई, ये इस क्वेश्चन का हिंदी मीनिंग था। आगे बढ़ते हैं, India is one of the leading. अब फिर से देखिए ये आपको वन दिखाई दिया, वन के तुरंत बाद क्या है, ऑफ है। ऑफ के तुरंत बाद आप ढूंढिए कहाँ पे पहला नाउन है, ढूंढिए ये लीडिंग नाउन है क्या, नहीं है। फिल्म प्रोड्यूसिंग कंट्री, ये कंट्री क्या है भाई, नाउन है, ठीक है। फिल्म निर्माता कंपनी लीडिंग माने अग्रणी फिल्म निर्माता देश, ठीक है, अग्रणी फिल्म निर्माता देश, तो देश क्या हो गया भाई, नाउन हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब ये नाउन हो गया तो इस नाउन को कैसा होना चाहिए, प्लूरल। तो कंट्री की जगह हमें क्या लिखना होगा, हम लोगों को लिखना होगा कंट्रीज। क्या लिखना होगा, कंट्री की जगह, कंट्री के स्थान पे लिखेंगे कंट्रीज। आगे चेक कीजिए वर्ब है क्या, आगे कोई वर्ब नहीं है तो वर्ब में एरर अब है नहीं, सिर्फ और सिर्फ इस नाउन वाले पार्ट में एरर था। तो हमारा एरर कहाँ पे बना, हमारा एरर बना ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन नंबर टू का आंसर भी हमारा क्या बना, इस क्वेश्चन नंबर टू का भी आंसर हमारा बना ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन के। यहाँ पे देखिए फिर से आपको क्या दिखाई दे रहा है, वन ऑफ, फिर से ही आपको दिखाई दे रहा है वन ऑफ। तो वन ऑफ के बाद जो सबसे पहले नाउन मिला वो रहा आपका लेक्चर्स, ठीक है। तो नाउन या प्रोनाउन कैसा होना चाहिए, प्लूरल होना चाहिए। तो नाउन या प्रोनाउन में एस लगा है, ये प्लूरल है। अब आगे क्या होना चाहिए, वर्ब को चेक करना होगा। वर्ब कैसा होना चाहिए, सिंगुलर। और ये वर्ब क्या लिखा है, वर्ब यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा है दोस्तों प्लूरल। कैसा दिखाई दे रहा है, तो वर्ब आपको दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है प्लूरल। तो वर्ब को क्या करेंगे, वर्ब को बना देंगे सिंगुलर। तो हमें क्या करना होगा, हमें इस हैव के स्थान पे लिखना होगा हैज। क्या लिखना होगा, हैव के स्थान पे लिखना होगा हैज। फिर से ये एरर कहाँ दिखाई दे रहा है, पार्ट बी में दिखाई दे रहा है। तो इस थर्ड वाले क्वेश्चन का आंसर भी क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। थर्ड वाले क्वेश्चन का भी आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। अब ये लास्ट वाला क्वेश्चन हम छोड़ देते हैं दोस्तों आपके भरोसे। इस लास्ट वाले क्वेश्चन के लिए हम स्क्रीन से बाहर आते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और इस लास्ट वाले क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आप कहाँ करेंगे, इस लास्ट वाले क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आप करेंगे अपने कमेंट बॉक्स में। कहाँ पे करेंगे, कमेंट बॉक्स में करेंगे। आइए कुछ और क्वेश्चन को यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान से जरा देखिएगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है वन ऑफ। क्या दिखाई दे रहा है, वन ऑफ। वन ऑफ के बाद आने वाला जो नाउन या प्रोनाउन होगा वो कैसा रहना चाहिए, वो रहना चाहिए प्लूरल। तो डिजायर में देखिए यहाँ पे इस लगा हुआ है डिजायर प्लूरल है, ये पार्ट करेक्ट हो गया। वन ऑफ या एनी ऑफ के तुरंत बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन तो रहेगा प्लूरल, किंतु उस नाउन या प्रोनाउन के बाद जो वर्ब लिखा जाएगा वो वर्ब कैसा होना चाहिए, वो होना चाहिए सिंगुलर। कैसा होना चाहिए, सिंगुलर। तो ये देखिए वर्ब होना चाहिए सिंगुलर, लिखा है कैसा, इसको लिखा गया यहाँ पे प्लूरल। तो आर के स्थान पे क्या लिखेंगे, करेक्ट करके लिखना हो तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा आर के स्थान पे इज, ठीक है। तो आर के स्थान पे यदि हम इज लिख देंगे तो सेंटेंस हमारा ग्रामेटिकली करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या बना, इस क्वेश्चन का आंसर भी हमारा बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, he is one of the tallest boy. ये देखिए वन ऑफ दिखाई दिया, वन ऑफ के बाद देखिए ये बॉय है नाउन, तो एनी या वन के बाद यदि ऑफ आए, एनी या वन के तुरंत बाद यदि ऑफ आए तो उस ऑफ के बाद आने वाला जो पहला नाउन होगा वो कैसा रहेगा, उस ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन रखते हैं हम लोग हमेशा और हमेशा प्लूरल। तो बॉय को क्या करना होगा, बॉय में एरर आ गया, बॉय के जगह हमें करेक्ट करके लिखना हो तो क्या आंसर लिखेंगे, करेक्ट आंसर हम लिखेंगे बॉयज। क्या लिखेंगे, बॉयज लिखेंगे इन द क्लास, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का, इस लास्ट वाले क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या बना दोस्तों, इसका आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या बना, ऑप्शन नंबर बी बनता है। अब आज के इस वीडियो सेशन को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आज हम लोगों ने ये जो दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़े, इससे आपके ऐसे, इससे आपके CGSI mains exam में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो सेशन को यहीं पे हम लोग समाप्त करेंगे। साथ ही साथ एक बार फिर से आपको बताते चले, आपका CGSI mains और ADEO का बैच कब से आ रहा है, थर्टीन ऑफ मार्च से आ रहा है, ठीक है। कहाँ पे आपके Competition Community के इन चारों सेंटर्स पे आ रहा है, बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, ठीक है। टाइमिंग क्या होगी भाई, सात से साढ़े नौ और शाम की जो टाइमिंग होगी वो रहेगी छः से साढ़े आठ की, ठीक है। इन्हीं वक्तव्यों के साथ अपने वाणी को यहीं पे विराम देते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।